हेलो बच्चों, आज आप सभी लोगों का शिखर बैच या जो कि 2025 बोर्ड परीक्षा का है, उसमें पहला टेस्ट है। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि टेस्ट आपको कैसे देना है। देखो, आपने इससे पहले एक टेस्ट दिया है जो कि स्कॉलरशिप टेस्ट था, है ना। आज जो है यह टेस्ट, यह शिखर बैच में टेस्ट है, यानी यह टेस्ट सब लोग नहीं दे सकते हैं। जो बच्चे शिखर बैच को लिए हैं यानी 2025 बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए, वही बच्चे इस टेस्ट को दे सकते हैं। टेस्ट कैसे देना, देखो यहाँ पे आपको ऐप खोलने के बाद यहाँ पे माई कोर्स लिखा हुआ मिलेगा, तो इस माई कोर्स पे क्लिक कर देना है, है ना। देखो मैंने क्लिक कर दिया। जैसे ही माई कोर्स मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे मेरे जितने कोर्स हैं सब दे रहा है। हालांकि हमारा ये सभी कोर्स हैं, ये सभी कोर्स दे रहा है हमारे यहाँ, लेकिन आप में हो सकता है केवल यही कोर्स दे, 2000 बोर्ड परीक्षा 2025 शिखर बैच यही कोर्स दे। तो इस कोर्स पे यहाँ पे लिखा है व्यू कोर्स, तो व्यू कोर्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो ये पुरानी क्लासेज हैं जो लाइव हुई हैं कल की, क्योंकि आज शनिवार है तो शनिवार को टेस्ट होता है आप लोगों का और रिवीजन के लिए समय दिया जाता है, तो आज तो कोई क्लास नहीं है। ये देखो चैप्टर थ्री वैद्युत धारा का लेक्चर सिक्स है, ये आपका बहुविकल्पी प्रश्न है, शिख-, शिखर बैच में लेक्चर एट आव्यूह का है, है ना। ये देखो वैद्युत रसायन का न्यूमेरिकल है, ये सब क्लासेज हुई हैं, ठीक है। कल की लाइव क्लासेज हैं। प्री देखो ऊपर लिखा है प्रीवियस लाइव सेशंस लिखा हुआ है। इसके ऊपर देखोगे तो यहाँ पे बगल में इसको देखो, ऐसे बगल में इसको आपको खिसकाना है, तो यहाँ पे आपको लिखेगा टेस्ट, टेस्ट ऊपर लिख रहा है, तो यहाँ लिखा है फिजिक्स टेस्ट 2000, टेस्ट सीरीज 2025, ऐसा लिखा हुआ दिख रहा होगा आपको। थोड़ा कैमरा काम नहीं कर रहा, सस्ती मोबाइल है, ठीक है, है ना। एक मिनट, हाँ अभी काम करेगा। चलो देखो फिजिक्स टेस्ट सीरीज 2025 लिखा हुआ मिल रहा है। तो ये जो फिजिक्स टेस्ट सीरीज 2025 है, अभी तो केवल आज फिजिक्स का टेस्ट है, आगे से कोई भी टेस्ट होगा तो यहाँ नीचे मैथ, बायोलॉजी, हिंदी, इंग्लिश सब लीजिए लिखने लगेगा। अब आपको देखो यहाँ पे फिजिक्स, अ, टेस्ट सीरीज 2025 में जब क्लिक करोगे तो देखो ये जो वीडियो है, ये जो आपका टेस्ट जो है शेड्यूल मिलेगा आपको 15 बजे, यानी ये टेस्ट 15 बजे शुरू होगा। 40 क्वेश्चन होंगे, 40 मार्क के हैं और साथ में 50 मिनट आपको दिए जाएंगे। ये पूरा लिखा हुआ है। ये टेस्ट कब स्टार्ट होगा, देखो यहाँ पे, अ, लिखा है लाइव ऑन 30 मार्च 2024 15 P M G, G M T plus पाँच बज, पाँच बज के तीस पी एम। ये, ये होता है ना, ये जी एम टी का मतलब कि ये एक तरह से आपका एक मानक होता है समय का, जो कि आपका पाँच, पाँच घंटे करीब में, पाँच, साढ़े पाँच घंटे करीब में आगे होता है। मतलब कुल मिला जुला कि यहाँ पे 15 बजे, मतलब ती-, 3 बजे आपका ये टेस्ट स्टार्ट होगा, ये आपको पता रखना है। अब यहाँ पे जब 15 बजे टेस्ट स्टार्ट होगा तो इस पर क्लिक करोगे तो टेस्ट दे सकते हो। सर अभी से बता दो, देखो यहाँ पे आठ बज के पचपन मिनट में मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो अभी तो मैं टेस्ट दे के बता नहीं सकता, लेकिन हाँ एक पुराना टेस्ट जो सी-, आपका हुआ है ये वाला, इसको स्कॉलरशिप टेस्ट, इसको खोल के मैं बता देता हूँ कि कैसे कैसे आपका टेस्ट में शो करेगा। हालांकि इसके पहले भी मैं बता दिया हूँ। देखो इस पे, आ, जब तीन बज जाएगा तो यहाँ पे अटेम्प्ट लिखा हुआ आएगा। अटेम्प्ट पे जब क्लिक करोगे आप तो यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ आएगा, नीचे लिखेगा एग्री टर्म एंड कंडीशन, आप एग्री कर दीजिएगा। जब एग्री करोगे तो इस तरह से क्वेश्चन दिखेगा, जो क्वेश्चन सही है उसको क्लिक करिएगा करिएगा करिएगा, ठीक है। लास्ट में जब पूरा क्वेश्चन हो जाएगा तो यहाँ पे क्लिक करके आप ऊपर तीन लाइन पे क्लिक करके नीचे सबमिट लिखा होगा, सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा। जब आप सबमिट क्लिक कर दोगे तो टेस्ट का रिजल्ट तुरंत नहीं आएगा। आपका टेस्ट का रिजल्ट दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे या फिर एक कभी-कभी दो दिन, तीन दिन भी हो सकता है, क्योंकि नेक्स्ट डे संडे तो हो सकता है संडे को शाम को या मंडे को सुबह में टेस्ट का रिजल्ट आएगा। जब रिजल्ट आएगा तो हम नोटिफिकेशन भेज देंगे रिजल्ट आ गया है। जब रिजल्ट आ जाएगा तो आप नोटिफिकेशन भेजेंगे तो जाके आप देखोगे तो वहाँ पे रिजल्ट शो करने लगेगा। जैसे देखो इस तरीके से ये वाला टेस्ट है ना, इसका रिजल्ट आ गया तो इस तरीके से देखेगा, शो करेगा कि कितना आपका सही है कितना गलत है। नी-, नीचे यहाँ पे जहाँ अटेम्प्ट टेस्ट लिख रहा था वहाँ पे व्यू रिजल्ट देखने लगेगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको टेस्ट देना है। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा, है ना। तो आपको टेस्ट कहाँ पे जाके देखना है मैंने आपको पूरा बता दिया, आपको व्यू कोर्स में जाके देना है। अभी जाओगे देखोगे टेस्ट आपका तीन बजे के लिए शेड्यूल मिलेगा, बाद में जाओगे तो ये टेस्ट आपका शो करने लगेगा, ठीक है। और आपको ये पूरा समझ में आ गया होगा। कोई दिक्कत हो तो वो ज़रूर बताइएगा, दिक्कत नहीं होनी चाहिए मुझे उम्मीद है। देखो यहाँ पे व्यू कोर्स में जाओगे, मैंने बता दिया, टेस्ट पे क्लिक करोगे ऊपर, है ना, यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हो, ठीक है। अभी तो टेस्ट शेड्यूल है तीन बजे का, है ना, तीन बजे आप लोग से आइएगा तो वहाँ टेस्ट दीजिएगा, समय से आके सही तरीके से टेस्ट दीजिएगा, फिर देखता हूँ कौन टॉपर बनता है, ठीक है।